यूपी के बुलंद शहर में भी नाबाली की शोरी के साथ उसी के समदाई के युवक ने अफराल कर उसके साथ रेप की वारदात को अंजाम दिया है देर रात पीड़ता के परजनों ने आरूपी को दबोच लिया और नाबाली को उसके चंगुल से मुक्त करा दिया हलाकि पुलिस के पहुचने से पहले ही अरूपी के घरवालों ने उसे मौके से भगा दिया इस मामले में पीड़ता और अरूपी के परजनों के बीच गाउं में पंचायत हुई जिसके बाद पुलिस में शिकायत दर्च कराए गई सुचना के बाद हरकत में आई पुलिस ने अरूपी युवक को देर रात तकरीबन एक बजे गरिपतार भी कर लिया नबालिक किशोरी के साथ अफरल कर बलतकार की घटना ठाना का कोड इलाके की है पीड़ता के परजनों के मताबिक किशोरी परवार के साथ घर के आंगन में सो रही थी देर रात उन्ही के समदाय का पडोसी युवक रिजवान उर्फ पकावली दिवार फान कर घर में घुस गया और मुह पर रुमाल सुआ कर किशोरी को घर से उठा कर ले गया बाद में घर से कुछ दूरी पर किशोरी के साथ आरोपी ने रेप कर डाला पीड़ता शोर ना मचा पाए इसलिए आरोपी ने उसके मूर में कपला ठूस दिया था रात में गायब होने पर किशोरी के परिजनों ने उसकी तलाश की तो आरूपी उसके साथ रेप करता हुआ पकड़ा गया परिजनों ने आरूपी को पकड़ लिया था लेकिन पुलिस के पहुचने से पहले आरूपी के परिजनों ने उसे मौके से भगा दिया किशोरी के साथ रेव की घटना 29 बटा 30 की रात की है घटना के अगले दिन यानि 30 सितंबर को गाउ में आरूपी और फीड़ता के परिजनों के बीच पंचायत हुई जिसके बाद 4 बच कर 26 मिनट पर पुलिस को सूचना दी गई सूचना मिलने के बाद हरकत में आई पुलिस ने मामला दर्ज कर आरूपी जिजवान को ग्रिपतार कर लिया सस्पी संतोस्क मार सिंग ने बताया कि आरूपी फीड़ता का पडोसी है साथ्यभीर सिंग जनमत न्यूज बुलंद शहर कर दो कर दो